हलो फ्रेंट्स आप देख रहे हैं आपका चैनल इंवेस्पेंट का बाजार और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं वोटाफोन आइडिया के स्टॉक के बारे में फ्रेंट्स Vodafone Idea के स्टॉक में आपको पिछले बीते दिनों काफी बड़ी गिरावट देखने को मिली अल्मोस्ट दोस्तों 12 रुपे से स्टॉक 10 रुपे तक फिसल गया क्या अभी दोस्तों Vodafone Idea के स्टॉक को बाय करना चीए और 15 रुपे का लेवल कब Vodafone Idea के स्टॉक में देखने को मिलेगा और क्या होंगे कल के इंटरे टार्गेट जाने के सब कुछ इस छोटे से वीडियो में तो वीडियो को इंटर्ग देखना वीडियो अच्छा लगए तो लाइक करना शेयर करना सब्सक्राइब करना दोस्तों तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले दोस्तों मार्केट की बात कर लेते हैं कल के दिन मार्केट में एक गहरा लान लिशान था लगबग 500 पॉइंट सी गिरावट दोस्तों आप कहा सकते हैं निफ्टी में देखने को मिली थी कि साए स्टॉक जो भी कल के दिन गिरे थे वो सारे स्टॉक आउट परफर्म करके दिखा रहे हैं चाहिए वो Tata Power हो Tata Motor हो Vodafone Idea हो सारे आप कह सकते हैं PSU स्टॉक हो सब में एक तगड़ा Pullback, Bounceback आप लोगों को देखने को मिल रहा है और उसमें Vodafone Idea का stock भी पीछे नहीं है दोस्तों आप देख सकते है active by volume में लगभग 4 प्रतिशत की तेजी Vodafone Idea के stock में currently basis पर अभी देखने को मिल रही है जी है दोस्तों 4 प्रतिशत की तेजी stock में काफी दिनों बाद ये तेजी देखने को मिली है और लगभग 140 million 14 करोड के stocks अभी stock में trade हो गए तो definitely दोस्तों stock में एक अच्छा buying momentum मन रहा है और exactly आपके सकते 10 रुपे का जो crucial support level था वहां से stock में एक तगड़ा bounce back आप लोगों को देखने को मिल रहा है stock के technical rating की बात करें तो technically stock अभी yearly basis पर neutral zone में कामकाच करता है देखने को मिल रहा है moving averages 2 by 3 sell technical indicators 4 neutral 3 sell moving average crossovers 1 by 1 sell stock के दोस्ता अपन resistance level पर आगए तब देख सकते अब resistance तो दोस्तों एक आएगा 11 रुपे 16 पैसे और support की बात कर ले तो आज 10 रुपे 14 पैसे यानि आप मालीजे 10 रुपे 10 पैस अगयो support है इसना आज exactly उस support को आप कह सकते हिट किया और एकदम से एक bounce back देखने को मिला आज का अगर low देखें तो exact 10 रुपे और अभी लगबग 10 रुपे 50 पैसे पर है stock कामकाच करता हूँ देखने को मिल रहा है आप देख सकते हैं आज का open 10 पैसे उपर open क्या stock low देखिए 10 रुपे का low है जिया दोस्तो 10 रुपे का low है और high देखिए अभी currently stock दिन की highs पर return near term में Vodafone ID के stock में देखने को मिल जाता है 10 रुपे के exact आप कह सकते हैं योग कि इतनी भी खराब financials निए 10 रुपे के लेवल से नीचे फिसल है और आप कहा सकते कि budget में 5G का अच्छा कासा focus किया गया था तो definitely दोस्तो Vodafone ID के stock में buying बनती है अगर आपी current situation की बात कर ले दोस्तो अब buying position जादा है अब देख सकते 3,69,000 orders buying पर है और 1,76,000 order selling site पर है तो definitely दोस्तो आज की दिन एक बड़े बड़े breakout Vodafone ID के stock में देखने को मिल सकते हैं stock की अगर अभी current price की बात करें दोस्तो अल्मोस 14 करोड share आज की दिन stock में trade हुए और लगबग 10 रूपे 50 पैसे अभी stock का price चल रहा है 35 पैसे की तेजी दोस्तो stock ने दिखाई है कल की दोस्तो गिरावट के बाद आज एक तगड़ा pullback Vodafone ID के stock में देखने को मिल रहा है तो जलिए दोस्तो आप चलते है Vodafone ID के intra day charts पर और कल के और long term के internet targets पर चर्चा करते है तो friends अपन Vodafone ID के intra day charts पर आ गए almost दोस्तो 10 रुपे से stock ने एक तगड़ा bounce back दिया है जो कि लगबग 5% का है अब आप हो क्या करना चाहिए दोस्तो अगर आप दोस्तो long term के investor है आप कहा सकते हैं बहुत सारे लोगों ने दोस्तो ऊपर इस तरुपे buying करोगे किसने 14 रुपे किसने 15 रुपे किसने 16 रुपे इवन stock में buying करी थे उन लोगों कब क्या करना चाहिए दोस्तो उन लोगों को अभी 10 रुपे के levels का weight करना चाहिए और 10 रुपे के levels पर buying position बनानी चाहिए word of an idea के stock में योगी दोस्तो अगर आप stock का RSI दिखेंगे तो दोस्तो RSI अभी stock का लगबग 25 से 30 की range में चल रहा है that means कि stock is in oversource zone और कभी भी दोस्तो stock में breakout आएगा तो 11 रुपे का level तो आपको easily देखने को मिल जाएगा अब दोस्तो कल के internet targets की बात करते हैं कल दोस्तो अगर आप 10 रुपे 50 पैसे पर buying करते हैं तो दोस्तो आपको 10 रुपे 70 पैसे पहला target और 11 रुपे ये दोनों target आपको कल के दिन बात कर ले तो अभी दोस्तो मुझे लगता है कि 17 रुपे का level है अभी आप देख लीजिए 10 रुपे 60 पैसे पर आगया है stock almost 5% की तेजी stock में हो गई है 17 रुपे का level है within this end of year Vodafone Idea का stock दिखने को मिल जाएगा अगर दोस्तो को ये अच्छी ख़बर आती है तो definitely दोस्तो Vodafone Idea का stock में अच्छी खासी तेजी निक हो सकती है बज़ेट में दोस्तों करते हैं कि 5G फोकस होता तो definitely दोस्तो Vodafone Idea इस साल में काफी फोकस में रहने वाला है और एक अच्छी तेजी Vodafone Idea stock करके दिखा सकता है तो दोस्तो that's it for video ऐसे वीडियो के लिए माँ चैनल को लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें दोस्तो थैंक यू फ्रेंट साचिंग इस वीडियो